Hello everyone, welcome to Shivuu's kitchen. हमारे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे चटपटे से कुरकुरे से आलू, जिनमें हमें ज़्यादा मसालों की ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अगर आप ज़्यादा ही मसाले डालें या ज़्यादा तामझाम करें तो ही आपकी सब्ज़ी अच्छी बने। आप कम मसालों में भी अच्छे से फ्राई करके भून के सब्जी को स्वादिष्ट बना सकते हैं। ये आलू बनेंगे एकदम कुरकुरे और क्रिस्पी, जैसे आप चाट वाले के यहाँ खाते हैं ना, सेम वैसे ही कुरकुरे आलू आज हम बना के करेंगे तैयार। तो मैंने यहाँ पे ना आधा किलो आलू ले लिए थे, मीडियम साइज के ही आलू हैं। उनको मैंने अच्छे से वॉश करके इनको पहले ही उबाल लिया था दो सीटी लगाकर। तो आलू तो हमारे उबल चुके हैं, इनको छील के कर लेते हैं तैयार। सभी आलूओं को मैंने छील के कर लिया है तैयार। अब करेंगे इनको कट। तो कट करने के लिए सबसे पहले ले लूँगी मैं एक खाली प्लेट। आलूओं के हम ज़्यादा बारीक टुकड़े नहीं करेंगे, बस ऐसे ही बीच में से आधा करके और बस इतने ही टुकड़े हमें इसके कर लेने हैं। आलू को ज़्यादा बारीक टुकड़ों में कट करने पे पता है क्या होगा, आलू हमारे बहुत जल्दी ये घुल जाएंगे और जिस तरह के कुरकुरे आलू हमें चाहिए ना चाट वाले, वो नहीं रह पाएंगे। तो इसीलिए आलू को हम थोड़ा मोटा मोटा ही कट करेंगे। जब ये फ्राई होंगे ना ऑयल में, तो इतने कुरकुरे और इतने स्वादिष्ट बन के तैयार होंगे कि बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन। इतने अच्छे आलू आप घर पे तैयार कर सकते हैं कुरकुरे, जैसे चाट वाले बनाते हैं ना, सेम बिल्कुल वैसा ही। एक तो वैसे ही बरसात का मौसम चल रहा है, तो घर पे ही बनाइए और घर पे ही अच्छा सा अपने हाथों का बना हुआ खाइए, बाज़ार जाकर क्यों ही खाना। चलिए तो आलूओं को पहले कट कर लेते हैं, फिर अब recipe में बढ़ेंगे आगे। आलूओं को कट करके हमने कर लिया है तैयार। चलिए अब करते हैं फ्राई करने की तैयारी। सबसे पहले गैस पे चढ़ा देंगे बर्तन। तो मैं यहाँ पे ले रही हूँ कढ़ाई, मैं सब्जी बनाऊंगी कढ़ाई में। कढ़ाई में डाल देंगे कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल को अच्छी तरह से पहले गर्म हो जाने देते हैं। तेल हो चुका है गरम, अब इसमें डालेंगे कुछ दाने काली मिर्च के, साथ ही डालेंगे हरी मिर्च तड़का लगाने के लिए। हरी मिर्च हो चुके हैं फ्राई, अब इसमें डालेंगे आलू।
एक बार चला लेंगे अच्छी तरह से। हरी मिर्च को मैंने बीच में से ना दो पार्ट करके डाला है, ताकि जिनके घरों में बच्चे हैं और वो तीखा नहीं खा पाते हैं तो आप ये हरी मिर्च जो है ना इसमें से ऐसे ही निकाल दें। बाकी तो हरी मिर्च का सारा स्वाद आलूओं में आ ही चुका होता है। तो अगर आप चाहें तो हरी मिर्च निकाल सकते हैं और अगर आप तीखा खाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, हरी मिर्च को बारीक कट करके तड़का लगा सकते हैं। अब डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। अब धीरे धीरे इनको होने देंगे फ्राई। अब हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, ताकि जैसे जैसे आलू फ्राई होते रहें तो इनके ऊपर धनिया भी अच्छे से फ्राई होता रहे। तो देखा आपने, तड़के में हमने गरम मसाले की जगह इस्तेमाल किया है काली मिर्च का। सूखा हुआ धनिया ना डालकर यहाँ पे डाला है हमने हरा वाला धनिया। साथ ही लाल मिर्च ना डाल के यहाँ पे हमने तड़का लगाया है हरी मिर्च के साथ। साथ ही इस्तेमाल नमक तो खैर स्वाद के अनुसार वैसे भी डालना ही पड़ता है, नमक के बगैर तो सब्जी आपकी बनेगी ही नहीं। बट देखा आपने, बहुत ही कम मसालों में भी बहुत ही अच्छे आलू फ्राई बनके हो जाएंगे हमारे तैयार। चलिए तो इनको चला लेते हैं एक बार। मैं अपनी सभी सब्जियां जो हैं सूखी जो भी बनाती हूँ मैं उसको लोहे की कढ़ाई में ही बनाती हूँ। कास्ट आयरन की कढ़ाई में सब्जी बनाने का एक ये बेनिफिट होता है कि हमारी सब्जी जो है वो नीचे से चिपकती नहीं है। बस आलूओं को गोल्डन ब्राउन होने तक बीच बीच में एक से दो बार चला लेंगे ताकि हमारे आलू चारों तरफ से अच्छी तरह से फ्राई हो जाएं। आलू को हमने बीच बीच में एक से दो बार अच्छी तरह से चला लिया था और ये देखिए हमारे कितने अच्छे आलू फ्राई होके होते हैं तैयार, एकदम क्रिस्पी और कुरकुरे। थोड़े से तीखेपन के लिए इसमें डालेंगे हल्की सी काली मिर्च पिसी हुई, ज़्यादा नहीं, सिर्फ थोड़ी सी। एक बार और भून लेंगे काली मिर्च डाल के। मैंने इन आलूओं को ना एकदम लो फ्लेम पे बहुत ही धीरे धीरे हल्की आंच पे इनको फ्राई किया है, भुना है, ताकि ये अंदर तक बिल्कुल कुरकुरे हो जाएं। आलू हमारे एकदम तैयार हो चुके हैं। आलूओं को उतार लेंगे आंच पर से और फ्लेम को कर देंगे हम ऑफ। आलू को सर्व कर लेते हैं प्लेट में।
आप आवाज़ सुन सकते हैं कितने कुरकुरे आलू बनके हुए हैं तैयार। अब इस पे निचोड़ देंगे थोड़ा सा नींबू का रस और साथ ही गार्निश कर देंगे हरे धनिए के साथ। तो देखा आपने कितनी आसानी से हमारे चटपटे और कुरकुरे आलू बनके होते हैं तैयार, बगैर ज़्यादा तामझाम के। तो आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बस एक कमी रह गई है, अगर आप इनके ऊपर हरी चटनी डाल के खाएंगे ना तो इनका स्वाद इतना दुगना हो जाएगा। बट मेरे पास आज हरा धनिया नहीं था घर पे ज़्यादा, ना ही पुदीना था, इसलिए मैंने हरी चटनी तैयार नहीं की है। तो आप भी झटपट से अपनी फैमिली को ये कुरकुरे और लाजवाब आलू बना के खिलाइएगा। हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। आगे मिलेंगे अच्छी सी एक नई और recipe पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।